सो हे गाईज आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले अपकमिंग सैमसंग गलक्सी M सीरीज के सैमसंग गलक्सी M31S डिवाइस के बारे में अब बैसिकली ये डिवाइस सैमसंग गलक्सी M31 का ही एक सक्सेजर होने वाला है जहां पर आपको बहुत ही कमाल का अपग्रेड देखने को मिलेगा और आपको नहीं पता तो बता दू कि सैमसंग की M सीरीज होती है वो बहुत ही कमाल की होती है मतलब आपको 10 से लेकर 20,000 के अंदर आपको फोन्स देखने को मिल जाते हैं Samsung के M-Series के अंदर और इसके बेस्ट इक्जामपल है Samsung Galaxy M21 और M31 जिनके अभी के टाइम पे आपको 10 से लेकर 15,000 के अंदर फिर 20,000 के अंदर आपको बहुत ही कमाल के स्पेक्स देखने को मिलते हैं जहां पर अच्छी बैटरी और अच्छा डिस्प्ले देखने को मिलते हैं और Samsung इसी सीरीज को कंटीनिव करते हुए Samsung Galaxy M31S को लांच करने माली है जो कि 31st of July को इंडिया के अंदर लांच कर दिया जागा लेकिन उससे पहले इस डिवाइस को लेकर सारी स्पेक्स सामने निकल कर आ चुके है अलॉंग विद प्राइस तो इस वीडियो को सुरू से लेकर लास तक जरूर देखते रहे ना के डिस्प्ले को लेकर सो गाइस Samsung Galaxy M31S के अंदर आपको मिलती है 6.5 इंच की एक सूपर AMOLED स्क्रीन टैक्स के आपको जो कलर रिप्रोडक्शन मिलेगा डिस्प्ले के अंदर से कमाल के मिलेगा और Samsung की बहुत ही अच्छी बात है कि कम से कम प्राइस के अंदर या फिर किसी भी प्राइस के अंदर आपको सूपर AMOLED या फिर AMOLED स्क्रीन देही देती है बाकि डिस्प्ले के टॉप सेंटर में आपको मिलेगा इंफिनिटी ओ डिजाइन और यह डिजाइन अब तक Samsung Galaxy A-series और Samsung Galaxy S-series के अंदर ही देखने को मिलता था बट अब बहुत ही कमाल के Samsung Galaxy M-series के अंदर भी देखने को बिलेगा और यह जो सेंटरल पंचोल कटाउट होते हैं वो लूक वाइस बहुत ही कमाल के होते हैं जिनको Samsung बोलती है इंफिनिटी ओ डिस्पले और गैस Samsung के M-series के अंदर अब तक आपको बैक साइड में फिंगर पिंट सेंसर देखने को मिलता था एक AMOLED स्क्रीन होने के बावाजूद भी बट इस फोन के अंदर यानि Samsung Galaxy M31S के अंदर आपको मिलेगी इन डिस्पले फिंगर पिंट सेंसर लेकिन अगर बात करें इस फोन के बैक पैनल को लेकर तो रियर साइड में इस बार भी हरदम के तर आपको एक प्लास्टिक बैक जरूर मिलेगी बट इस बार जो आपको बिल्ट क्वाल्टी होगी जो फिनिसन ही देखने को मिलेगी वो काफी जादे प्रीमियम होगी और ग्रेडियंट बैक के साथ बहुत ही कमाल के लुक के साथ ये ओवरॉल आने वाल है मतलब M-series के अंदर अब तक आपको प्लास्टिक बैक ही देखने को मिला था बट उसके अंदर जो क्वालिकी थी वह तनी अच्छी नहीं थी जो कि M31S के अंदर आपको कहीं ने कहीं बहुत जादे इंप्रूब मिलेगी बाकि अगर हम बात करें बैक साइड की तो यहां पर आपको बैक साइड में क्वार्ड कैमरा संसर मिलेगा और L-Sep के अंदर आपको इसकोरी बॉक्सी डिया इनके अंदर कुछ इस तरीके से प्रीमियम लुक देता हुआ एक कैमरा देखने को मिलेगा जहां पर प्रैमरी ल इसके अंदर भी जो फोन्स आते हैं उनके अंदर आपको 22 Megapixel के depth or macro मिलते हैं वाट इस phone के अंदर आपको 5 Megapixel का depth or 5 Megapixel लेज़ा थे जै N well देखने already in digital ने में अब इसके माझस से आप जब भी फोटोस क्लेक करोगे तो एक सिंगल क्लिक में आप काफी सारे ले पाओगे और उसमें से आप अपने हिसाब से बेस्ट फूटेज निकाल पाओगे बाकी स्पून के फ्रंट कैमरा में आपको मिलेगी 32 मेगा पिक्सल के एक सेलफी सुटर जो कि आज इस प्राइस के अंदर बहुत ही कमाल की बात हो जाती है लेकिन अगर बात करें इस फून की हर एक फून के अंदर डाउन साइड ही रहती है जो कि इस फून की प्रोफॉर्मेंस जी हां दोस्तो इस फून के साथ आपको हो सकता है कि सेम वही एक्जोनोस 9611 chipset देखने को मिले जो कि सैमसंग के 12,000 से लेकर 20,000 के सारे ही फून के अंदर देखने को मिली जाता है हाला कि यह चीज़ अभी ऑफिसली कंफर्म तो नहीं है बट इंटरनल सोर्सेस के एकोर्डिंग इस फून के अंदर भी आपको कंफर्म ली इस फून के अंदर भी आपको हर बार के तरह 6000 MHz यह नी 6000 MHz की बैटरी मिलती है और गाइस इस बार आपको फास्ट चारजिंग के अंदर भी इंप्रूमेंट देखने को मिलेगी जहां पर अब तक आपको 18W तक की फास्ट चारजिंग सपोर्ट मिलती थी बट इस बार आप 25W यह नी 25W का फास्ट चारजिंग सपोर्ट मिलता है और साथी साथ इस फून के साथ आपको 3.5 mm आडियो जैक यह एड़फोन जैक भी दिया जाएगा और साथ यह फोन डूल 4G को सपोर्ट करता है बाकि अगर सौफ़वेर की बात करें तो यह फोन Android 10 के साथ Samsung के One UI के साथ आने माल है लेकिन अगर बात करें इस फोन के प्राइज और लांच डेट को लेकर तो यह फोन अपने बेस वेरेंट 6GB RAM के साथ में 8GB RAM option के साथ देखने को मिलेंगी जहां पर आपको अप्टू 128GB storage option देखने को मिल देखेंगे और आप इनके storage को memory card लगा के expand भी कर सकते हो ब अब तक अगर आप वीडियो देख रहे हो तो बहुत बहुत थैंक्यू और साथ में वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल अबूले तक कि ऐसी वीडि मात्रम की पोटी